How to F R P bypass Vivo mobile. नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल में। और दोस्तों आज की इस वीडियो में बात करने वाले हैं, अगर आपके पास ही वीवो कंपनी का फ़ोन जिसका मॉडल नंबर है Vivo Y22 यानी कि Vivo Y22, और आप इस मॉडल का Frp bypass करना चाहते हैं यानी Frp lock को अनलॉक करना चाहते हैं तो कैसे कर सकते हैं, आइए जानते हैं। और जो दोस्तों मैं तरीका बताने वाला हूँ, इस तरीके को आप सिंपली यूज़ करके मोस्टली वीवो के फ़ोन को Frp bypass कर सकते हैं। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पे हम जब लास्ट प्रोसेस में आते हैं तो यहाँ कहता है वेरीफाई योर अकाउंट, तो यहाँ पे हमारा गूगल आईडी का ईमेल आईडी और पासवर्ड मांग रहा है। अगर आपको यहाँ पर अपना ईमेल आईडी और पासवर्ड पता है तो आप इसको एंटर करके नेक्स्ट करके आप इसको अनलॉक कर सकते हैं, या फिर सिंपली इस तरीके से अपने वीवो के फ़ोन को अनलॉक कर पाएंगे। देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे जब डाउन कॉपी करते हैं तो यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स चेकिंग इन्फो लेगा, चेकिंग इन्फो के बाद यहाँ पासवर्ड मांगेगा। अगर आपको अपने पासवर्ड पता है तो आप यहाँ पे अपना पासवर्ड एंटर करके भी इसको अनलॉक कर सकते हैं। अगर दोस्तों आपको ईमेल आईडी और आपका पासवर्ड दोनों ही नहीं पता और यहाँ पे जो आपने पिन डाला वो भी नहीं मालूम, तो कैसे आप इसको अनलॉक कर पाएंगे, आइए जान लेते हैं। तो सबसे पहले आपको सिंपली अपने मोबाइल फ़ोन को बैक कर लेना है और अपने मोबाइल फ़ोन को वाईफाई से कनेक्ट कर लेना है। जैसे कि दोस्तों आप देख सकते हैं हमने यहाँ पे वर्मा हाउस से अपने मोबाइल फ़ोन को वाईफाई से कनेक्ट कर रखा है। फिर आपको सबसे पहले पेज पे आ जाना है, जो कि दोस्तों आपके सामने कुछ तरीके का दिख रहा होगा। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको अपने volume up and volume down इन दोनों बटन को कुछ इस तरीके से दबाना है एक साथ। दबाने के बाद आपका यहाँ पर टॉक बैक ऑन हो जाएगा। तो देखिए फ्रेंड्स, जैसे ही आप इसको दोबारा से दबाएंगे तो यहाँ पे आएगा टर्न ऑन करने के लिए ऑप्शन, तो इस तरीके से आपको इस पर टच करना है।
Press and hold both volume keys.
फिर आपको दोबारा से टॉक बैक को ऑन करना है, तो वहाँ पे टर्न ऑन वाले ऑप्शन को आपको अनेबल कर देना है टच करके। जैसे दोस्तों आप ये दोनों बटन को एक साथ दबाएंगे तो यहाँ पे आपका टॉक बैक मोड ऑन हो जाएगा।
Talk back on. Welcome to Talkback. Welcome to Talkback. One of five.
फिर यहाँ पे हम थोड़ा सा वॉल्यूम कम कर देते हैं ताकि आपको समझ में आ जाए कि हम आपसे क्या बता रहे हैं, कैसे आपको इसको अनलॉक करना है।
Talkback screen reader
फिर आपको अपने मोबाइल फ़ोन में कुछ इस तरीके से एल को ड्रॉ करना है। जैसे दोस्तों आप इसको ड्रॉ कर देंगे तो आपके सामने कुछ तरीके इंटरफेस शो हो जाएगा। देखिए फ्रेंड्स, फिर इसके बाद आपको यहाँ पे मिलेगा यूज़ वॉइस कमांड्स, तो आपको इस पर करना है टच, फिर आपको इसको करना है डबल टैप। तो देखिए फ्रेंड्स, जब डबल टैप करेंगे और जो जो मैं इस पर बोलूँगा तो आपको उसी तरीके से बोलना है। तो अब आपको फॉलो करना है जैसे जैसे मैं बोल रहा हूँ। देखिए फ्रेंड्स, इस पर आपको करना पड़ेगा double tap, Google Assistant, open YouTube. फिर इसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पर ये दोनों बटन जो दिख रहे हैं वॉल्यूम वाले, आपको इनको दोबारा से दबाना है और अपने टॉक बैक मोड को ऑफ कर लेना है। अपने टॉक बैक मोड को ऑफ करने के लिए यहाँ मिलेगा आपको प्रोफाइल वाला ऑप्शन, तो आपको इस पर करना है टच। इस पर टच करने के बाद यहाँ पे मिलेगा सेटिंग वाला ऑप्शन, तो आपको इस पर करना है टच। फिर आपको यहाँ पे दोस्तों सबसे लास्ट में मिलेगा अबाउट वाला ऑप्शन, तो इस पर टच कर देना है। फिर आपको यहाँ पे मिलेगा यूट्यूब टर्म्स ऑफ सर्विस, तो आपको इस पर टच करके इसको ओपन कर लेना है। तो देखिए फ्रेंड्स, अगर ये डायरेक्टली आपको ओपन होता है इस तरीके से ठीक है, नहीं तो आपके सामने यहाँ पे क्रोम वाला ऑप्शन, तो क्रोम वाले को ऑप्शन को आपको एक्सेप्ट करना है। फिर यहाँ पे नो थैंक्स करके इसको आगे कंटिन्यू कर देना है। फिर आपको यहाँ पे फर्स्ट पेज जो दिख रहा है इस पर आपको टच करना है और यहाँ पे न्यू टैब खोल लेना है। न्यू टैब को ओपन करने के बाद यहाँ पे सर्च बार में आपको लिखना है वी एन रोम। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे आपको टाइप करना है वी एन रोम। जैसे कि यहाँ पे देखिए लिखा हुआ आ रहा है वी एन रोम bypass, तो आपको इस पर टच कर देना है। फिर आपको यहाँ पे मिलेगा bypass गूगल अकाउंट, तो आपको इसको टच करके ओपन करना है। फिर आपको दोस्तों यहाँ पे देखिए फोर्थ नंबर पे मिलेगा स्मार्ट स्क्रीन लॉक, तो आपको इस पर पहले टच करना है। इस पर टच करने के बाद आपको यहाँ पे एक नया पैटर्न जो है टाइप करके देखना है, आपको पैटर्न नया लगाना है। तो यहाँ पे हमारा पिन लॉक मांग रहा था फ्रेंड्स, तो हम यहाँ पे पैटर्न लॉक ट्राई करेंगे कि हमारा यहाँ पैटर्न लॉक लगता है कि नहीं। अगर दोस्तों आपका यहाँ पैटर्न लॉक लगेगा तो बहुत ही सिंपल तरीके से आपका लॉक अनलॉक हो जाएगा। तो यहाँ पे देखिए पहले हमने पैटर्न लगाया, फिर हमने इसको दोबारा से डाल के कंफर्म कर दिया है। तो इसको करते हैं हम बैक, फिर एक बार लगा के देखते हैं कि हमारे यहाँ पे लॉक लगा स्क्रीन पे नहीं। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे हमारे स्क्रीन पे ये लॉक नहीं लगा है। तो आपको यहाँ पे दूसरा ट्रिक फॉलो करना है, तो आपको इसके लिए आना अपने फ़ोन की सेटिंग में। तो यहाँ पे आपको इस वाले ऑप्शन पर टच करना है सेटिंग वाले पे। जैसे आप इस पर करेंगे टच तो आप अपने मोबाइल फ़ोन की सेटिंग में आ जाएंगे। फिर अपने पेज को स्लाइड करना है ऊपर की तरफ। तो इसमें आना है दोस्तों आपको सबसे लास्ट में यहाँ पे सेकंड लास्ट में मिल जाएगा सिस्टम वाला ऑप्शन, तो आपको इस पर करना है टच। इस पर टच करने का दोस्तों यहाँ पे आपको सामने मिलेगा रीसेट ऑप्शन, तो आपको इस पर टच कर देना है। ये दोस्तों आप इस पर करेंगे टच तो यहाँ पे आपको मिल जाएगा रीसेट ऑल सेटिंग्स वाला ऑप्शन, तो आपको इस पर टच कर देना है। इस पर टच करने का फ्रेंड्स यहाँ पे सबसे लास्ट में दोबारा से मिल जाएगा रीसेट ऑल सेटिंग्स, तो आपको दोबारा से इस पर टच करके फिर आपको एक बार से टच कर देना है और आपकी यहाँ पे सेटिंग रिस्टोर हो जाएगी, आपकी सारी सेटिंग रीसेट हो जाएगी। तो अपने फ़ोन में इस तरीके से आपको अपने फ़ोन की सेटिंग को रीसेट कर लेना है। फिर इसके बाद कुछ ही देर में आपको मोबाइल फ़ोन ऑन हो जाएगा दोबारा से। तो देखिए दोस्तों यहाँ पे हमारा मोबाइल फ़ोन रीसेट होने के बाद दोबारा से ऑन हो गया है। अब आपको दोबारा से volume up and volume down को इस तरीके से दबाना है। दबाने के बाद आपका यहाँ पर टॉक बैक ऑन हो जाएगा। तो देखिए फ्रेंड्स, जैसे ही आप इसको दोबारा से दबाएंगे तो यहाँ पे आएगा टर्न ऑन करने के लिए ऑप्शन, तो इस तरीके से आपको इस पर टच करना है।
Press and hold both volume keys.
फिर आपको दोबारा से टॉक बैक को ऑन करना है, तो वहाँ पे टर्न ऑन वाले ऑप्शन को आपको अनेबल कर देना है टच करके। तो देखिए दोस्तों यहाँ पे हमारा टॉक बैक ऑन हो गया दोबारा से। फिर आपको इस तरीके से दोबारा से एल बनाना है। तो इस तरीके से दोस्तों आपको दोबारा से एल बना के फिर यहाँ पे मिल जाएगा वॉइस, फिर आपको यहाँ पे मिल जाएगा यूज वॉइस कमांड वाला ऑप्शन दोबारा से।
Here are some How you read from next item
तो आपको सेम वही प्रोसेस द्वारा फॉलो करना है, लेकिन यहाँ पे कुछ स्टेप्स अलग होंगे तो आपको उनको फॉलो करना होगा। तो आपको इस पर करना double tap, Google Assistant, open YouTube.
For that, you'll have to turn on Wi-Fi or install a SIM card first.
तो दोस्तों यहाँ पे हमने वाईफाई कनेक्ट नहीं किया, तो पहले हमें इसका वाईफाई कनेक्ट करना पड़ेगा।
Off.
आपको यहाँ पे करना है स्टार्ट। स्टार्ट पे टच करने के बाद फ्रेंड्स आपको करना है इसको नेक्स्ट। नेक्स्ट पे करने के बाद आपको फिर से नेक्स्ट कर देना है और यहाँ पे दोस्तों आपको अपने वाईफाई से दोबारा से फ़ोन को कनेक्ट कर लेना है। देखिए फ्रेंड्स जब हमने इसको रीसेट किया तो हमारा यहाँ पे वाईफाई डिस्कनेक्ट हो गया है। तो आपको अपने मोबाइल फ़ोन को दोबारा से वाईफाई से कनेक्ट कर लेना है। तो देखिए दोस्तों यहाँ पे हमारा मोबाइल फ़ोन वाईफाई से दोबारा से कनेक्ट हो गया। फिर हम आ जाएंगे शुरू वाले पेज पे बिल्कुल स्टार्टिंग में। फिर आपको दोबारा से दोनों बटन दबाना है, वॉल्यूम अप और वॉल्यूम डाउन। जैसे आप दोनों इसको दबाएंगे फ्रेंड्स तो यहाँ पे आपके सामने टॉक बैक दोबारा से ऑन हो जाएगा।
Talkback on. Welcome to Talkback.
फिर आपको अपने इस वॉल्यूम को पहले कम कर लेना है।
Welcome to Talkback. Page 1 of 5.
फिर इसके बाद आपको दोस्तों इस तरीके से एल ड्रॉ करना है। जब आप दोस्तों आप यहाँ पे दोबारा से एल ड्रॉ करेंगे तो आपके सामने सेम वही पेज ओपन हो जाएगा, सेम वही ऑप्शन आ जाएगा। तो देखिए दोस्तों यहाँ पे हमारे तो देखिए दोस्तों यहाँ पे हमारा ये ऑप्शन आ गया है। फिर आपको यहाँ पे करना है यूज वॉइस कमांड्स, इस पे आपको करना है टच, फिर आपको करना है double tap. Google Assistant, open YouTube.
Opening YouTube.
YouTube open होने के बाद दोस्तों आपको दोबारा से वॉल्यूम वाले बटन को दबाना है कुछ इस तरीके से। फिर आपका यहाँ पे टॉक बैक ऑफ हो जाएगा। फिर आपको करना है यहाँ पर प्रोफाइल वाले ऑप्शन पे टच, गोल सर्कल वाले पे। फिर आपको सेटिंग वाले ऑप्शन पे करना है टच। यहाँ पे मिलेगा अबाउट वाला ऑप्शन, जिस पे करना है टच। फिर आपको दोस्तों यहाँ मिलेगा यूट्यूब टर्म एंड सर्विस, तो आपको इस पे करना है टच। फिर आपके सामने देखें यहाँ पे यूट्यूब ओपन हो जाएगा। फिर आपको दोस्तों यहाँ पे जो ऑप्शन मिल रहा है बॉक्स वाला, इस पे आपको थ्री पेज दिख रहा है, इस पे आपको करना है टच। फिर आपको यहाँ पे न्यू टैब ओपन कर लेना है। न्यू टैब ओपन करने के बाद आपको फिर से सर्च बार में टाइप करना है वी एन रोम। तो देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे शो हो जाएगा, तो आपको इसको टच करके ओपन कर लेना है। फिर आपको फर्स्ट लिंक को ओपन कर लेना है। फिर इसके बाद दोस्तों आपके सामने इंटरफेस शो हो जाएगा। फिर आपको दोबारा से दोस्तों यहाँ पे जो फोर्थ ऑप्शन दिख रहा है तो आपको इस पर करना है टच। फिर आपको यहाँ पर दोबारा से एक बार लॉक सेट करके देखना है। तो वहाँ पिन लॉक मांग रहा है तो हम यहाँ पे लगाएंगे पैटर्न लॉक। फिर एक बार दोबारा से सेट करके देख लेते हैं कि हमारी ये प्रॉब्लम सॉल्व होती है कि नहीं। तो हम यहाँ पर पहले यहाँ पर पैटर्न बनाते हैं कुछ इस तरीके से, फिर कंफर्म कर देते हैं। दोबारा से सेम पैटर्न डालने के बाद हम इसको करेंगे कंफर्म। तो देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे आ रहा है यस I am इन पे करना है टच। फिर आपको इसको करना है गोट इट। फिर आपको दोस्तों अपने मोबाइल फ़ोन में एक बार दोबारा से लॉक को लगा के देखना है कि लॉक लग रहा है कि नहीं लग रहा है। तो देखिए दोस्तों अब हमारे मोबाइल फ़ोन में लॉक लग गया है। तो अब जहाँ तक हमारा ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा, हमारे वीवो का फ़ोन Frp bypass हो जाएगा। तो देखिए फ्रेंड्स अब हम इसको सेटअप को पूरा कर लेते हैं जल्दी से। इसको करना है नेक्स्ट, फिर नेक्स्ट। यहाँ पे गेटिंग योर फ़ोन रेडी कह रहा है, तो फ्रेंड्स यहाँ पे आपको थोड़ा सा वेट करना होगा। फिर आपको यहाँ पे करना है डोंट कॉपी।
यहाँ पे कह रहा है चेकिंग इन्फो। तो देखिए फ्रेंड्स, पहले जो यहाँ पे पिन लॉक मांग रहा था, अब यहाँ पे पैटर्न लॉक मांग रहा है, जो हमने वहाँ पे पैटर्न लॉक सेट किया है। तो देखिए फ्रेंड्स, चेकिंग इन्फो करने के बाद यहाँ पर हमने पैटर्न लॉक जो डाल दिया है, तो अब यहाँ पर जहाँ तक है हमारा ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे पहले जी एम एल I D जो पासवर्ड मांग रहा था, अब यहाँ पे स्किप वाला ऑप्शन आ रहा है, तो आपको इस पर करना है टच, फिर आपको इसको यहाँ से स्किप कर देना है। स्किप करने के बाद यहाँ पे गूगल सर्विस शो होगा, फिर आपको यहाँ पे करना है मोर एक्सेप्ट। एक्सेप्ट पे टच करने के बाद आपको इसको कर देना है नेक्स्ट। नेक्स्ट करने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पर कर देना है इसको ओके। फिर यहाँ पे कहेगा गेटिंग योर फ़ोन रेडी, तो आपको यहाँ पे थोड़ा सा करना है वेट। तो थोड़ा सा वेट करने का दोस्तों आपका फ़ोन कुछ ही देर में रेडी हो जाएगा यूज़ करने के लिए। तो एक बार हम चेक कर लेते हैं कि यहाँ पे हमारा मोबाइल फ़ोन कुछ सिंपल से स्टेप फॉलो करने का अनलॉक हो गया कि नहीं। तो आपको इसको कर देना है नेक्स्ट। नेक्स्ट करने के बाद यहाँ पे आपको यहाँ पे दोबारा से नेक्स्ट करना है और यूज़ नाउ पे टच कर देना है। यूज़ नाउ पे टच करने का देखिए फ्रेंड्स आपका फ़ोन एफ आर पी bypass हो जाएगा बहुत ही ईजी तरीके से। तो इस तरीके से दोस्तों आप अपने Vivo Y22 को Frp bypass कर सकते हैं और यही तरीका आप मोस्टली वीवो के फ़ोन में यूज़ करके उसको भी Frp bypass कर सकते हैं, उसका भी गूगल लॉक अनलॉक कर सकते हैं। अगर दोस्तों आपको वीडियो अच्छी लगी फिर इसको लाइक कीजिएगा एंड मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। Thank you so much.